नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल पे आपका हार्दिक स्वागत करते हैं। एक बार फिर से हाजिर हैं आपके सामने एक और नए हरियाणा प्रैक्टिस सेट के साथ। तो शुरू करते हैं। हरियाणा में नई औद्योगिक नीति कब लागू की गई थी? हरियाणा में नई औद्योगिक नीति कब लागू की गई थी? 1 जनवरी 2011, 18 जनवरी 2011, 17 जनवरी 2011 या फिर 19 जनवरी 2011। तो हरियाणा में नई औद्योगिक नीति कब लागू हुई थी? 1 जनवरी 2011 को लागू हुई थी। गुड़गांव में रैपिड मेट्रो की शुरुआत कब हुई? 21 जनवरी 2011 में, 18 जून 2011, 17 जनवरी 2011 या फिर 21 जून 2010। तो हरियाणा में गुरुग्राम में रैपिड मेट्रो की शुरुआत कब हुई? तो ये कब हुई थी रैपिड मेट्रो की शुरुआत? तो जो आपके रैपिड मेट्रो की शुरुआत है ये आपकी 21 जून 2010 में हुई थी। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्ड आपका है कि हरियाणा में रेल मार्ग की कुल लंबाई कितनी है? तीन हज़ार सात सौ सैंतीस, चार हज़ार सात सौ सैंतीस, दो हज़ार सात सौ सैंतीस या फिर एक हज़ार एक सौ सात किलोमीटर। तो हरियाणा में रेल मार्ग की कुल लंबाई कितनी है? तो हरियाणा में रेल मार्ग की कुल लंबाई कितनी है? तीन हज़ार सात सौ सैंतीस किलोमीटर है। क्वेश्चन नंबर फोर है, प्रदेश में कुल नवोदय विद्यालयों की संख्या कितनी है? तो हरियाणा प्रदेश में कितने नवोदय विश्वविद्यालय हैं? तीस, पाँच, बीस या फिर चालीस। तो प्रदेश में कुल कितने नवोदय विद्यालय हैं? तो प्रदेश में कुल आपके बीस नवोदय हैं, बीस नवोदय विद्यालय हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ आपका है कि निम्न में से कौन सा खिलाड़ी हैंडबॉल से संबंधित है? <clears throat> सज्जन सिंह, जसजीत कौर, विजेंदर या फिर ममता करम। तो हैंडबॉल से किस खिलाड़ी का संबंध है? तो हैंडबॉल से जसजीत कौर का संबंध है। क्वेश्चन नंबर सिक्स आपका आता है, सितंबर अक्टूबर 2014 में इंचियोन में हुए सत्रहवें एशियाई खेलों में हरियाणा के खिलाड़ियों ने कितने स्वर्ण पदक जीते? तो कितने स्वर्ण पदक जीते थे इन्होंने? कितने जीते थे? ऑप्शन में पाँच, तीन, जीरो या फिर दो। तो कितने स्वर्ण पदक जीते हैं? तो ये स्वर्ण पदक जीते हैं दो। क्वेश्चन नंबर सेवन है कि प्रदेश के पुरुषों की पारंपरिक वेशभूषा में से निम्न में से कौन सा नहीं है? लोई, धोती, पगड़ी, अंगिया। तो प्रदेश के पुरुषों की पारंपरिक वेशभूषा में निम्न में से कौन सा नहीं है? तो कौन सा नहीं है पुरुषों की वेशभूषा? अंगिया। ये महिलाओं का एक आभूषण है या वेशभूषा है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर एट आपका आता है कि निम्न में से मुंह और सिर का आभूषण है कौन सा है? पुरली, कोक्का, टेढ़े या फिर आपके उपरोक्त सभी। तो मुंह और सिर का आभूषण कौन सा है? तो ये सारे के सारे पुरली, कोका, डेढ़े, ये सब आपके मुंह और सिर के आभूषण हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है, मंजीरा नृत्य कहाँ पर होता है? रेवाड़ी में होता है, कुरुक्षेत्र में होता है, भिवानी में होता है या फिर मेवात में होता है। तो जो मजीरा नृत्य है ये कहाँ पर होता है? तो जो मजीरा नृत्य है ये आपका मेवात में होता है, मेवात इसके लिए फेमस है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर टेन है, पंचवटी मंदिर कहाँ पर है? पंचवटी मंदिर कहाँ पे है? रोहतक में है, करनाल में है, पलवल में है या फिर कैथल में है। तो जो पंचवटी मंदिर है ये आपका कहाँ पड़ेगा? ये आपका पलवल डिस्ट्रिक्ट के अंदर पड़ता है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर इलेवन है कि हरियाणा को किस वर्ष राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र यानी एनसीआर में शामिल किया गया था? तो हरियाणा को किस वर्ष राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र एनसीआर में शामिल किया गया था? 2008 में, 2012 में, 2009 में या फिर 2014 में। तो कब शामिल किया गया था? ये आपका 2014 में हरियाणा को एनसीआर में शामिल किया गया था। क्वेश्चन नंबर 12 है, तो क्वेश्चन नंबर 12 क्या है आपका कि करनाल के ज़िले के तरावड़ी शहर में किन दो शासकों का युद्ध हुआ था? करनाल के ज़िले तरावड़ी में किन दो शासकों के मध्य युद्ध हुआ था? मोहम्मद गौरी पृथ्वीराज चौहान, तैमूर या फिर राजा शांतनु, इब्राहिम लोदी, मराठा सरदार ये आपका शिवराव है, और अहमद शाह अब्दाली और मराठा सरदार शिवराज। तो किस किस के बीच हुआ था? मोहम्मद गौरी, पृथ्वीराज चौहान, तरावड़ी शहर में किन दो शासकों के बीच करनाल में युद्ध हुआ था? तो आ, किन दो शासकों के बीच में ये युद्ध लड़ा गया था? तो ये आपका मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच में ये युद्ध लड़ा गया था। ये आपके तराइन के दो युद्ध थे वैसे तो पहला था आपका ग्यारह सौ इक्यानवे में लड़ा गया, दूसरा था आपका ग्यारह सौ बानवे में लड़ा गया था, और ये दोनों करनाल में ही हुए थे, तराइन का पहला युद्ध और तराइन का दूसरा युद्ध। इसके बाद क्वेश्चन आपका आता है कि 24 द्वीप यानी क्वेश्चन नंबर 24 है, द्वीपों के विकास हेतु द्वीप विकास एजेंसी आईडीए की स्थापना कब हुई थी? 1 अप्रैल 2015, 20 जुलाई 2015, 1 जून 2016 या फिर 1 जून 2017। तो द्वीपों के विकास हेतु द्वीप विकास एजेंसी आईडीए की स्थापना कब हुई थी? तो ये आपकी 1 जून 2017 को हुई थी। इसके बाद क्वेश्चन आपका आता है, इसी में है क्वेश्चन नंबर 23 है। तो देखो उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश सचिवालय में पत्रावलियों के रख रखाव हेतु ई ऑफिस व्यवस्था की प्रस्तावित तिथि कौन सी है? तो उत्तर प्रदेश सचिवालय में पत्रावलियों के रखरखाव हेतु ई ऑफिस व्यवस्था लागू करने की प्रस्तावित तिथि कौन सी है?
एक अगस्त 2017, एक अक्टूबर 2017, एक सितंबर 2017 या फिर एक नवंबर 2017। तो कब है प्रस्तावित तिथि आपकी? तो ये थी एक अक्टूबर 2017, जिसमें ई ऑफिस व्यवस्था लागू की गई थी। कहाँ पे? उत्तर प्रदेश के अंदर। उत्तर प्रदेश के सीएम कौन हैं? तो उत्तर प्रदेश के सीएम हैं आपके योगी आदित्यनाथ। क्वेश्चन नंबर 22 है, वर्ष 2017 का लोकमान्य तिलक अवार्ड किसे प्रदान किया गया? तो वर्ष 2017 का लोकमान्य तिलक अवार्ड किसे दिया गया? लाल कृष्ण आडवाणी, मुरली मनोहर जोशी, बाबा रामदेव या फिर आचार्य बालकृष्णन। तो ये किसको दिया गया था लोकमान्य तिलक अवार्ड 2017 में? तो ये आचार्य बालकृष्णन को दिया गया था। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 21 है, फिरोज तुगलक ने हरियाणा में कितनी नहरों का निर्माण करवाया था? आठ नहरों का निर्माण करवाया था, पांच नहरों का निर्माण करवाया था या फिर एक नहर का निर्माण करवाया था या फिर सात नहरों का निर्माण करवाया था। तो फिरोज तुगलक ने हरियाणा में पांच नहरों का निर्माण करवाया था। इसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है कि हेमू का जन्म आधुनिक हरियाणा के किस जिले में हुआ था? कुरुक्षेत्र, अंबाला, हिसार या फिर रेवाड़ी। तो हेमू का जन्म है ये आधुनिक हरियाणा के किस जिले में हुआ था? तो हेमू का संबंध कहाँ से है? तो हेमू का संबंध आपका रेवाड़ी से है। और रेवाड़ी से और किसका संबंध है? तो ये राव तुलाराम जो है इनका संबंध भी रेवाड़ी से है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 19 है, हरियाणा राज्य में हड़प्पा संस्कृति के उत्खननों में बनावली का पुरास्थल किस जिले से संबंधित है? तो बनावली कहाँ पे है आपका? तो हरियाणा राज्य में हड़प्पा संस्कृति के उत्खननों में बनावली का पुरास्थल किस जिले से संबंधित है? फतेहाबाद, भिवानी, हिसार या फिर कैथल। तो बनावली कहाँ पे है? बनावली आपका हिसार के अंदर पड़ेगा। वैसे बनावली में जो आपका स्थल है, उत्खननों में बनावली का पुरास्थल किस जिले में स्थित है? तो इसने बनावली का पूछा है, तो ये कहाँ पड़ेगा आपका? बनावली आपका फतेहाबाद के अंदर पड़ेगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 18 है आपका, गोहाना सोनीपत का भ्रमण किस विदेशी लेखक ने किया था? तो गोहाना कहाँ है? सोनीपत में है। पूछा है किस विदेशी लेखक ने भ्रमण किया था? एरियन, हैनसांग, दोनों या फिर इनमें से कोई नहीं। तो किसने किया था भ्रमण? तो ये भ्रमण किया था आपका हैनसांग ने। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 17 है, टोहाना का प्राचीन नाम क्या है? कालकूट, सैरिस्क, टोहासन या फिर तोसियल। तो टोहाना का प्राचीन नाम क्या है? तो टोहाना का प्राचीन नाम है तोसियल। टोहाना को तोसियल के नाम से भी हम जानते हैं। क्वेश्चन नंबर 16 है, कौशल विकास योजना के अंतर्गत कितने छात्रों को प्रशिक्षण दिया गया है? तो कौशल विकास योजना के अंतर्गत कितने छात्रों को प्रशिक्षण दिया गया है? चार हज़ार, तीन हज़ार आठ सौ सत्तर, तीन हज़ार आठ सौ तिहत्तर या फिर चार हज़ार चौबीस। तो कौशल विकास योजना के अंतर्गत कितने छात्रों को प्रशिक्षण दिया गया? तो ये प्रशिक्षण दिया गया था आपका तीन हज़ार आठ सौ तिहत्तर छात्रों को। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 15 है, बागवानी से संबंधित उत्पादों के लिए कौन सा ब्रांड शुरू किया गया है? तो बागवानी से संबंधित उत्पादों के लिए कौन सा ब्रांड शुरू किया गया है? Haryana fresh, Haryana green, Haryana first या इनमें से कोई नहीं। तो कौन सा ब्रांड है जो शुरू किया गया है? ये है आपका हरियाणा फ्रेश। इसके बाद क्वेश्चन आता है आपका 14 कि children in need of care and protection scheme के अंतर्गत स्वैच्छिक संस्थानों के माध्यम से बच्चों को पालन पोषण के लिए कितनी धनराशि प्रति माह दी जाती है? Children and need of care and protection scheme के अंतर्गत स्वैच्छिक संस्थानों के माध्यम से बच्चों को पालन पोषण के लिए कितनी धनराशि प्रति माह दी जाती है? छः सौ रुपये, तीन सौ रुपये, छः हज़ार रुपये या फिर बारह सौ रुपये। तो कितनी राशि दी जाती है? ये आपकी प्रति माह छः सौ रुपये बच्चों को दिए जाते हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 13 है, राजा नाहर सिंह का किला, राजा नाहर सिंह का किला कहाँ है? बहादुरगढ़ में है, बल्लभगढ़ में है, रोहतक में है या फिर भिवानी में है? तो जो नाहर सिंह का किला है ये आपका कहाँ पड़ेगा? राजा नाहर सिंह को संबंध कहाँ से है? तो इनका संबंध आपका बल्लभगढ़ से है। कहाँ से है राजा नाहर सिंह का किला? आपका बल्लभगढ़ के अंदर है। इसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो क्वेश्चन आपका आता है क्वेश्चन नंबर 23, 24, यहाँ से चलते हैं। इसके बाद क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 25, हाल ही में वैज्ञानिकों ने किस महासागर में glow in the dark shark की नई प्रजाति की खोज की है? हाल ही में वैज्ञानिकों ने किस महासागर में ग्लो इन द डार्क नई प्रजाति की खोज की है? तो कुछ सागर में हुई है, अंटार्कटिक महासागर, हिंद महासागर, प्रशांत महासागर या फिर आर्कटिक महासागर। तो किस महासागर में glow in the dark shark की नई प्रजाति खोजी गई है? तो ये प्रजाति खोजी गई है आपकी प्रशांत महासागर के अंदर ये नई प्रजाति खोजी गई है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 26 आपका है कि भारत में सबसे पहले उच्च न्यायालय की स्थापना कहाँ हुई थी? दिल्ली और कलकत्ता में, बॉम्बे मद्रास कलकत्ता के अंदर या फिर बॉम्बे दिल्ली और कलकत्ता के अंदर। तो कहाँ पे उच्च न्यायालय की स्थापना हुई थी सबसे पहले? तो सबसे पहले जो उच्च न्यायालय की स्थापना हुई थी ये आपकी बॉम्बे मद्रास और कलकत्ता के अंदर हुई थी, बॉम्बे मद्रास और कलकत्ता। इसके बाद क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 27, किस क्षेत्र में पूरे वर्ष वर्षा होती है? मेडिटेरियन, भूमध्यवर्ती, उष्णकटिबंधीय या फिर शीतोष्ण। तो कौन सा ऐसा क्षेत्र है जहाँ पे पूरे साल वर्षा होती है? तो ये क्षेत्र कौन सा है आपका? ये क्षेत्र है आपका भूमध्यवर्ती जो क्षेत्र है, यहाँ पे पूरे वर्ष वर्षा होती रहती है। आयकर से प्राप्त लाभ किसके पास जाता है? केंद्र सरकार के पास, राज्य सरकार के पास, केंद्र और राज्य सरकार के पास या फिर निगम अधिकारियों के पास। तो जो आयकर से प्राप्त लाभ है ये किसके पास जाता है? तो ये जाता है केंद्र और राज्य के पास में जाता है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 29 है, निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता अधातु में पाई जाती है? भंगुरता, वाहकता, मृदुता या फिर आधातवर्तीयता। तो कौन सी ऐसा गुण है या विशेषता है जो एक अधातु में पाई जाती है? तो यहाँ पे जो भंगुरता है ये आपकी अधातु के अंदर पाई जाती है। क्वेश्चन नंबर थर्टी है, पृथ्वी के वायुमंडल में गैसों की परत किस ऊंचाई तक विस्तृत है? तो पृथ्वी के वायुमंडल में गैसों की परत किस ऊंचाई तक बनी हुई है? सौ किलोमीटर की ऊंचाई तक है, डेढ़ सौ किलोमीटर, दो सौ किलोमीटर या फिर तीन सौ किलोमीटर। तो पृथ्वी के वायुमंडल में गैसों की परत किस ऊंचाई तक है? तो ये ऊंचाई है आपकी 200 किलोमीटर। 200 किलोमीटर की ऊंचाई तक वायुमंडल में गैसों की परत है। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है, पोलियो किसके संक्रमण के कारण होता है? पोलियो यानी सॉरी पीलिया जो है ये किसके संक्रमण के कारण होता है? मस्तिष्क, यकृत, वक्र या फिर प्लीहा। तो जो पीलिया रोग है ये किसके संक्रमण के कारण होता है? तो जो पीलिया है आपका ये यकृत में संक्रमण के कारण होता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है, पुष्प का वह भाग प्रकाश संश्लेषण कर सके। तो पुष्प का वह कौन सा भाग है जो प्रकाश संश्लेषण करता है? <clears throat> ऑप्शन ए है आपका एंड्रोसियम या फिर गाइनोसियम या फिर कैलिकस या फिर कोरोला। तो कौन सा ऐसा भाग है पुष्प का जो प्रकाश संश्लेषण कर सकता है? तो पुष्प का कौन सा भाग है? वो आपका कैलिकस है जो प्रकाश संश्लेषण कर सकता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है, निम्नलिखित में से कौन सा समाचार पत्र महात्मा गांधी जी द्वारा संपादित किया गया था? नवजीवन, गुजरात टाइम्स, मराठा या फिर जनसत्ता। तो कौन सा ऐसा समाचार पत्र है जो महात्मा गांधी जी द्वारा संपादित किया गया था? तो कौन सा समाचार पत्र है? ये आपका नवजीवन था जो महात्मा गांधी के द्वारा संपादित किया गया था। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है, हमारे देश में मापन की मैट्रिक प्रणाली कब शुरू हुई थी? तो मापन की मैट्रिक प्रणाली भारत में कब शुरू की गई? उन्नीस सौ चौवन, उन्नीस सौ पचपन, उन्नीस सौ छप्पन या फिर उन्नीस सौ सत्तावन। तो मापन की मैट्रिक प्रणाली हमारे देश में कब शुरू हुई? तो ये शुरू हुई थी उन्नीस सौ छप्पन, नाइनटीन फिफ्टी सिक्स के अंदर। इसके बाद क्वेश्चन है आपका कि मानव शरीर में श्वास प्रवासी संबंधी गतिविधियों पर केंद्रीय नियंत्रण किसके द्वारा रखा जाता है? कि मानव शरीर में श्वास प्रश्वास संबंधी गतिविधियों पर केंद्रीय नियंत्रण किसके द्वारा रखा जाता है? प्रीमस्तिष्क के द्वारा, अनुमस्तिष्क, मेरुरज्जा या फिर हाइपोथैलेमस। तो श्वास प्रश्वास संबंधी गतिविधियों पर केंद्रीय नियंत्रण किसके द्वारा रखा जाता है? तो किसके द्वारा रखते हैं? ये आपका मेरुरज्जा जो है ये आपका नियंत्रण रखता है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन है, कान की हड्डियों की कुल संख्या कितनी है? तो कान में कुल कितनी हड्डियां पाई जाती हैं? दो, चार, छः या फिर आठ। तो कान की हड्डियों की कुल संख्या कितनी है? तो कान की हड्डियों की जो कुल संख्या है ये है आपकी छः। इसके बाद क्वेश्चन है आपका फिफ्टी एट, ये भी कर ही लेते हैं। भारत में <clears throat> पुर्तगाली सभ्यता के अवशेष कहाँ पाए गए हैं? तो भारत में पुर्तगाली सभ्यता के अवशेष कहाँ मिले हैं? गोवा में, कालीकट में, कन्नौर में या फिर कोचिन में। तो भारत में पुर्तगाली सभ्यता के अवशेष कहाँ मिले हैं? तो भारत में पुर्तगाली सभ्यता के अवशेष आपके मिले हैं गोवा के अंदर।
क्योंकि पुर्तगाली सबसे पहले कहाँ आए थे? ये गोवा के अंदर ही आए थे। तो गोवा में ये अवशेष मिलते हैं पुर्तगाली सभ्यता के। क्वेश्चन नंबर 46 है कि कृत्रिम वर्षा के लिए बादलों पर किस रासायनिक पदार्थ का प्रयोग किया जाता है? तो कृत्रिम वर्षा के लिए बादलों पर किस रासायनिक पदार्थ का प्रयोग किया जाता है? Silver nitrate, potassium bromide, silver iodide या फिर पोटेशियम नाइट्रेट। तो कृत्रिम वर्षा के लिए बादलों पर किस रासायनिक पदार्थ का प्रयोग किया जाता है? तो ये प्रयोग किया जाता है आपका सिल्वर आयोडाइड का। किसका प्रयोग करते हैं? सिल्वर आयोडाइड का। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 45 है, न्यूटन के पहले नियम को क्या कहते हैं? जड़त्व का नियम कहते हैं, गुरुत्व का नियम कहते हैं, ऊर्जा का नियम कहते हैं या फिर वेग का नियम कहते हैं। तो जो न्यूटन का पहला नियम है उसको क्या कहते हैं? तो जो न्यूटन का पहला नियम है उसको क्या कहते हैं? जड़त्व का नियम हम कहते हैं। इसके बाद महत्वपूर्ण उद्योग कौन से हैं? आधारभूत उद्योग, उपभोक्ता वस्तु उद्योग, मूल वस्तु उद्योग या फिर सरकारी उद्योग। तो महत्वपूर्ण उद्योग कौन से हैं? तो महत्वपूर्ण उद्योग कौन सा है? तो महत्वपूर्ण उद्योग आपका आधारभूत उद्योग होता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। वायु में ऑक्सीजन का प्रतिशत लगभग कितना है? ये साइंस का क्वेश्चन है, जनरल साइंस का है। 100% होती है, 1% होती है, 78% होती है या फिर 21% होती है। तो वायु में ऑक्सीजन लगभग कितने मात्रा में होती है प्रतिशत में? तो कितनी मात्रा में होती है? ये लगभग 21% पाई जाती है, 78% नाइट्रोजन पाई जाती है, 0.03% आपके कार्बन पाई जाती है, <coughs> कार्बन डाइऑक्साइड जिसको हम कहते हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 42 है, सामान्यतः पक्षियों के पास एक क्या होता है? वक्र होता है, वीर्यकोश होता है, अंडाशय होता है या फिर फेफड़ा होता है। तो पक्षियों के पास सामान्यतः एक क्या होता है? तो ये होता है आपका एक अंडाशय। पक्षियों के पास सामान्यतः एक अंडाशय मिलता है। क्वेश्चन नंबर 41 है, निम्न में से किसे मिल्क शुगर भी कहा जाता है? ग्लूकोज को कहते हैं, फ्रक्टोज को कहते हैं, माल्टोज को कहते हैं या फिर लैक्टोज को कहा जाता है। तो मिल्क शुगर किसे कहा जाता है? तो मिल्क शुगर किसे कहते हैं? जो फ्रक्टोज है आपका, इसको क्या कहा जाता है? मिल्क शुगर भी हम कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 40 आपका है कि किसके शासनकाल के दौरान गंधार कला विश्वविद्यालय का उदय हुआ था? तो किसके शासनकाल के दौरान गंधार कला विश्वविद्यालय का उदय हुआ? हर्ष के, अशोक के, कनिष्क के या फिर चंद्रगुप्त द्वितीय के। तो किसके शासनकाल में गंधार कला जो विद्यालय है ये बनाया गया था, उदय हुआ था? तो किसके काल में उदय हुआ था? ये हुआ था आपका कनिष्क के काल में, कनिष्क। इसके बाद क्वेश्चन आपका आता है कि निम्नलिखित में से कौन सी धातु पारिस्थितिक तंत्र में जैव आवर्धन की समस्या उत्पन्न करती है? निम्नलिखित में से कौन सी धातु पारिस्थितिकी तंत्र में जैव आवर्धन की समस्या उत्पन्न करती है? पारा, क्रोमियम, तांबा या फिर सीसा। तो कौन सी परेशानी उत्पन्न करती है? तो ये समस्या उत्पन्न होती है पारे की। तो कौन सी धातु है जो पारिस्थितिकी तंत्र में जैव आवर्धन की समस्या उत्पन्न करती है? वो धातु कौन सी है? ये है आपकी पारा।
क्वेश्चन नंबर 38 आपका है कि निम्नलिखित में से कौन सी नदी मध्य भारत से बहती हुई गंगा या जमुना में जाकर मिल जाती है? तो कौन सी ऐसी नदी है जो मध्य भारत से बहती हुई गंगा और जमुना में जाकर मिल जाती है? कौन सी नदी है? घाघरा, गोमती, कोसी नदी या फिर बेतवा नदी। तो कौन सी नदी है जो मध्य भारत में जाके गंगा और यमुना में जाकर मिल जाती है? तो ये नदी आपकी है बेतवा नदी। बेतवा नदी आपकी मध्य भारत में बहती हुई गंगा और यमुना में जाकर मिल जाती है। इसके बाद क्वेश्चन है कि जब एक दौड़ती हुई कार अचानक रुक जाए तो यात्री किस कारण आगे की तरफ झुक जाते हैं? तो ये कौन सा नियम है, अगर कोई गाड़ी चलते चलते अचानक से रुक जाए तो यात्री आगे की तरफ झुक जाते हैं। अब केंद्रीय बल के कारण ऐसा होता है, स्थिरता की जड़ता के कारण ऐसा होता है, गति की जड़ता के कारण ऐसा होता है, या फिर इसका कारण गुरुत्वाकर्षण बल है। तो किस कारण अचानक बैठी हुई गाड़ी के रुकने पर यात्री आगे की तरफ झुक जाता है? तो ये इसका कारण है गति की जड़ता। क्या कारण है? गति की जड़ता इसका कारण है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 36 आपका है कि हेक्सामेथाइलिन डाइअमाइन और वसीय अम्ल के संघनन से क्या प्राप्त होता है? कौन सा पॉलीमर आपका प्राप्त होता है? नाइलॉन सिक्स सिक्स, टेरिलिनिन या फिर टॉलेंस या फिर बैकेलाइट। अब यहाँ पे क्वेश्चन उठता है पॉलीमर किसे कहते हैं? जब दो छोटे छोटे केमिकल कंपाउंड यानी मोनोमर्स को जोड़ते हैं तो आपका बनता है पॉलीमर। और पॉलीमर को बनाने का जो प्रोसेस है, when two or more monomer are adding together this process make polymer. और ये जो पॉलीमर बनाने की प्रोसेस है इसको कहते हैं पॉलीमराइजेशन। तो यहाँ से एक साइंस का क्वेश्चन था जो आपको बताया मैंने। इसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, यहाँ से देखो 48 क्वेश्चन है कि दक्षिणी ध्रुव, दक्षिणी ध्रुव और उत्तरी ध्रुव की तुलना में अधिक ठंडा है। दक्षिणी ध्रुव उत्तरी ध्रुव की तुलना में अधिक ठंडा क्यों है? अधिक ऊंचाई है, अधिक वर्षा है, तेज हवाएं हैं, या फिर सूर्य से दूरी आपकी वहाँ से ज़्यादा है। तो दक्षिणी ध्रुव उत्तरी ध्रुव की तुलना में ठंडा क्यों है? तो जो दक्षिणी ध्रुव है ये उत्तरी ध्रुव की तुलना में ठंडा क्यों है? क्योंकि वहाँ पे जो ऊंचाई है वो बहुत ज़्यादा है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 49 है, हर पाँच वर्ष बाद वित्त आयोग का गठन कौन करता है? तो हर पाँच साल बाद वित्त आयोग का गठन कौन करता है? मंत्रिपरिषद करती है, संसद करती है, राष्ट्रपति करता है, या फिर नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक करता है। तो हर पाँच वर्ष बाद वित्त आयोग का गठन कौन करता है? तो ये करता है आपका राष्ट्रपति। राष्ट्रपति हर पाँच साल बाद वित्त आयोग का गठन करता है। क्वेश्चन नंबर 50 है, अकबर के शासनकाल के दौरान राजस्व उपनिवेश के प्रवर्तक कौन थे? अकबर के शासन के दौरान राजस्व उपनिवेश के प्रवर्तक कौन थे? राजा मानसिंह, राजा भगवान दास, राजा टोडरमल या फिर राजा बीरबल। तो कौन थे राजस्व उपनिवेश के प्रवर्तक कौन थे अकबर के शासनकाल के दौरान? तो ये थे आपके राजा टोडरमल। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 51 आता है, निम्न में से कौन सा अधीनस्थ आपराधिक अदालतों में शीर्ष पर है? तो कौन सा है? सर्वोच्च न्यायालय है, उच्च न्यायालय है, सत्र न्यायाधीश की अदालत है या फिर जिला न्यायाधीश की अदालत है। तो कौन सा इसमें से अधीनस्थ आपराधिक अदालतों में शीर्ष पे माना जाता है? सर्वोच्च न्यायालय, उच्च न्यायालय, सत्र न्यायाधीश की अदालत या फिर जिला न्यायाधीश की अदालत। तो कौन सा शीर्ष पे है यहाँ पे? तो जो सत्र न्यायाधीश की अदालत है ये आपकी अधीनस्थ आपराधिक अदालतों में कहाँ पे मानी जाती है? शीर्ष पे मानी जाती है। क्वेश्चन नंबर 52 है, निम्न में से कौन सा प्लूटोनिक आग्नेय चट्टान का उदाहरण है? इसमें कौन सा है? बेसाल्ट है, ग्रेनाइट है, स्लेट है या फिर डोलोमाइट है। तो कौन सा प्लूटोनिक आग्नेय चट्टान का उदाहरण है? कौन सा है? तो ये आपका है ग्रेनाइट, जो आग्नेय चट्टान का उदाहरण <clears throat> है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 53 है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी भारतीय क्षेत्र में नहीं बहती है? तो कौन सी ऐसी नदी है जो भारतीय क्षेत्र में नहीं बहती है? गोदावरी, झेलम, रावी या फिर घाघरा। तो कौन सी ऐसी नदी है जो भारतीय क्षेत्र में नहीं निकलती है? तो कौन सी नदी है? तो ये नदी आपकी है घाघरा, जो भारतीय क्षेत्र में से नहीं निकलती है। क्वेश्चन नंबर 54, वायु में ध्वनि का वेग किस पर निर्भर नहीं करता है? क्वेश्चन ध्यान से सुनना, वायु में ध्वनि का वेग किस पर निर्भर नहीं करता है? वायु के घनत्व पे, वायु के दाब पे, वायु के तापमान पे या फिर वायु की जो आर्द्रता है उस पे डिपेंड नहीं करता है। तो वायु में ध्वनि का जो वेग है वो किस पे निर्भर नहीं करता है? तो ये वायु के दाब पर निर्भर बिल्कुल भी नहीं करता है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 55 है, लाल रक्त कोशिकाएं किसके द्वारा उत्पादित की जाती हैं? लाल रक्त कोशिकाएं किसके द्वारा उत्पादित की जाती हैं? यकृत के द्वारा, हार्मोन के द्वारा, अस्थि मज्जा के द्वारा या फिर हृदय के द्वारा। तो जो रेड ब्लड सेल्स हैं आपकी, ये किसके द्वारा उत्पादित की जाती हैं? तो जो रेड ब्लड सेल्स हैं आपकी, ये उत्पादित की जाती हैं अस्थि मज्जा के द्वारा। क्वेश्चन नंबर 56 है, टेबल को परिभाषित करने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? डाटा डेफिनेशन या फिर डाटा नॉर्मलाइजेशन, इंडेक्स डेफिनेशन या फिर आपका डाटा एडमिनिस्ट्रेशन। तो टेबल को परिभाषित करने की प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं? तो टेबल को परिभाषित करने की जो प्रक्रिया है उसको हम क्या कहते हैं? उसको कहते हैं इंडेक्स डेफिनेशन। इंडेक्स डेफिनेशन इसको कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 57 है, इनमें से कौन नेता नहीं थे? I K Gujral, S L Bahuguna, J Jayalalithaa, H N Bahuguna. तो कौन इनमें से नेता नहीं थे? तो जो एस एल बहुगुणा हैं ये कोई नेता नहीं थे। इसके बाद देखो क्वेश्चन देखते हैं आगे की तरफ, यहाँ से अब आपका रीजनिंग स्टार्ट हो जाएगा।
तो यहाँ पे ये क्वेश्चन चल जाते हैं आपके, एक दो क्वेश्चन और हैं वो भी हम कर लेते हैं यहाँ पे। तो देखो ये तो मैं करा ही चुका हूँ। परिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का स्रोत क्या है? तो जो परिस्थिति तंत्र है इसमें ऊर्जा का स्रोत क्या है? तो परिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का स्रोत सूर्य, हरे पौधे, प्रकाश संश्लेषण में उत्पादित चीनी या फिर एटीपी। एटीपी किसकी इकाई है? तो ये नेफ्रॉन की एक इकाई है एटीपी, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट इसको कहते हैं एटीपी को। तो परिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का स्रोत क्या है? तो परिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का स्रोत क्या है आपका? ये बनेगा सूरज, यानी सूर्य जिसको हम कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 60 है, निम्नलिखित हस्तियों में से किसे भारत के ग्रांड ओल्ड मैन के नाम से जाना जाता है? बाल गंगाधर तिलक, ये आपके गरम दल के नेता हुआ करते थे। दादा भाई नौरोजी, मोतीलाल नेहरू या लाला लाजपत राय। लाला लाजपत राय वो थे जिसकी सैंडर्स ने लाठी मार के हत्या कर दी थी। मोतीलाल नेहरू वो थे जिन्होंने पहले अपने संविधान में रिपोर्ट प्रस्तुत की थी। दादा भाई नौरोजी वो थे जिन्होंने पहले सबसे पहले प्रति व्यक्ति आय को क्या किया था, निर्धारित करने का काम किया था। वो कौन थे? The grand old man Dadabhai Naoroji थे, जिनको भारत के ग्रांड ओल्ड मैन के नाम से जाना जाता है। ये रीजनिंग के क्वेश्चंस हैं। क्वेश्चन नंबर 61 है, स्याही का संबंध लेखनी के साथ है, तो पेंटिंग का किसके साथ संबंध है? रंग, कूची, कूची कहते हैं ब्रश को, कैनवस या फिर चित्रकार। तो स्याही किस काम आती है? लेखन के। तो पेंटिंग किससे की जाती है? पेंटिंग करने के लिए किसकी ज़रूरत हमें पड़ेगी? तो पेंटिंग करने के लिए हमें रंग की ज़रूरत पड़ती है। स्याही से लिख सकते हैं तो रंग से पेंटिंग बना सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 62 है, चेयर का संबंध किसके साथ है? R I A H C, यानी कि उल्टा करके लिख दिया है। तो इसी तरह टेबल का संबंध किसके साथ होगा? तो टेबल को भी बिल्कुल उल्टा करके लिख दोगे आप E L B A T. तो यहाँ से आप बड़े आराम से सिंपल क्वेश्चन कर सकते हो, तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 63 है, यस इक्यावन लड़कों की कक्षा में प्रारंभ से 21वां स्थान रखता है, तो बताओ स्थान अंत से क्या है, कौन से नंबर का स्थान है? 19 यानी 29, 28, 27 या फिर 31। तो यस अंत से कौन से स्थान पे बैठा है? तो अगर शुरू से 21वें नंबर पे बैठा है तो बताओ पीछे से कितने नंबर पे बैठा होगा? तो पीछे से वो 31वें नंबर पे बैठा होगा। आप इसको जोड़ के देख लेना। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 64 है, कूट भाषा दी गई है, माइक्रोवेव को लिखा हुआ है L J B S N X Z W D. पूछा है भाई पॉपुलर को इसी भाषा में कैसे लिखा जाएगा? तो रीजनिंग के अगर सॉल्यूशन आप देखना चाहते हैं तो इसका वीडियो डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, आप देख सकते हैं। सारी Videos के हमने डाले भी और जिनके नहीं डाले उनके हम डाल देंगे। तो क्वेश्चन नंबर 64 का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका? क्वेश्चन नंबर 64 का आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। क्वेश्चन नंबर 65 है, यदि बी बराबर 2 है, एम ए टी बराबर 34 है, तो बताओ J O G L E X क्या होगा? 70, 71, 73 या 72? तो क्या होगा? बी की वैल्यू 2 है और एम ए टी की वैल्यू कितनी है? 34। तो बताओ J O G L E X की वैल्यू किसके बराबर होगी? तो ये आपका 73 के बराबर होगी। <clears throat> इसके बाद क्वेश्चन नंबर 66 दे रखा है, 2 5 10 क्वेश्चन मार्क 26। तो बताना है आपको कि इसमें संख्या बीच में कौन सी आएगी।
तो यहाँ पे कौन सी संख्या आपकी आ सकती है? तो देखो यहाँ पे एक सीरीज में बनती दिखाई दे रही है, एक का स्क्वायर प्लस एक दो हो गया, दो का स्क्वायर प्लस एक कितना हो गया पाँच हो गया, तीन का स्क्वायर प्लस एक कितना हो गया दस हो गया, तो चार का स्क्वायर प्लस एक कितना हो जाएगा सत्रह आपका हो जाएगा। तो बड़ा आसान क्वेश्चन है, कर सकते थे। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन की बात करते हैं, ए सी एफ जे और ऑप्शन दे रखा है क्वेश्चन मार्क और बी, पूछा है कि क्या आएगा। ए के बाद बी छोड़ा सी आ गया, सी के बाद डी छोड़ा ई छोड़ा एफ आ गया, वन टू थ्री फोर करके ऐसे आपको गैप दे रखा है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ से, करेक्ट आंसर आपका यू आ जाएगा ओ के बाद। इसके बाद क्वेश्चन दे रखा है आपको आगे की तरफ, लुप्त संख्या आपको बतानी है। देखो पाँच दो छः बराबर साठ दे रखा है, छः दूनी बारह पंजे साठ होते हैं, चार दूनी आठ, आठ आठ चौंसठ होते हैं, तो छः तीन अठारह, अठारह सत्ते कितने होते हैं एक सौ छब्बीस होते हैं। तो देखो आंसर भी डायरेक्टली आप यहाँ से देख सकते हैं। एक बार फिर से बता देता हूँ, रीजन का क्वेश्चन है, छोटा सा ही है। देखो छः दूनी बारह, बारह पंजे कितने होते हैं साठ, चार दूनी आठ, आठ गुना करोगे आठ से कितना हो जाएगा चौंसठ। इसी तरह छः तीन अठारह, अठारह सत्ते कितना हो जाएगा एक सौ छब्बीस। और देखो एक सौ छब्बीस का ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन की बात करते हैं, कुत्ता, जानवर और पालतू के बीच के संबंध आपको बताने हैं। जो कुत्ता है वो एक जानवर भी है और वो पालतू भी होता है, तो बताओ इन तीनों में संबंध क्या है। आपको देखो डायग्राम देके समझाया हुआ है। तो यहाँ पे डायग्राम अगर आप गौर फरमाएंगे तो देखो सबसे पहले क्या है आपका <clears throat> एक ये जानवर है, और जानवर क्या होते हैं पालतू होते हैं, और पालतू कौन होता है कुत्ता होता है। तो ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा आपका यहाँ से, ये आपका करेक्ट आंसर बन जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी आप देखोगे तो देखो एच एस एस सी में अब तक हर बार ये क्वेश्चन शायद पुटअप किया गया है। छः प्लस तीन कितना है तेरह, पाँच प्लस बीस कितना दे रखा है छियानवे, और ग्यारह प्लस सात कितना दे रखा है सड़सठ, और उन्नीस प्लस ग्यारह आपको बताना है कि क्या आएगा। तो देखो छः और तीन कितने होते हैं नौ। कूट भाषा में बात करें तो बात बनती दिखाई देती नहीं है। और यहाँ पे देखो इनके सॉल्यूशन हम आपको वीडियो में प्रोवाइड करा देंगे। तो यहाँ पे मैं आंसर बता देता हूँ बिना टाइम बर्बाद किए। तो यहाँ पे एक सौ इक्यानवे इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन है कि प्रथम पाँच और तीन के विषम गुणज का औसत क्या है। देखो डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा है, मैथ का क्वेश्चन है। <clears throat> यहाँ पर ऑप्शन दे रखा है बारह, सोलह, पंद्रह और इक्कीस। तो कौन सा ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा? तो सेवेंटी वन का जो आंसर आपका करेक्ट है ये हो जाएगा आपका पंद्रह। तो प्रथम पाँच और तीन के विषम गुणज का औसत कितना होता है पंद्रह। ये और भी आप याद रख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी टू है, यदि समांतर श्रेणी का चौथा पद सोलह है, ए प्लस थ्री डी बराबर कितना है, ए प्लस थ्री डी बराबर कितना है सिक्सटीन दे रखा है, बारहवां पद अस्सी है, तो ए प्लस ग्यारह डी बराबर कितना दे रखा है अस्सी दे रखा है। पहला पद निकालना है, जैसे एक्स प्लस वाई का समीकरण आप लोग निकाल देते, उसी तरह ये क्वेश्चन बड़े प्यार से आप सॉल्व कर पाएंगे। ये मैथ का क्वेश्चन है, ये आपका अर्थमेटिक जो है उसका क्वेश्चन है। तो इसका उत्तर आपको बता देते हैं, यहाँ पे माइनस आठ इसका आंसर आ जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। एक राशि पी और क्यू और आर के बीच में एक अनुपात बनाती है दो सात नौ, आपस में बांटा जाता है। पी क्यू का कुल हिस्सा आर के हिस्से के बराबर है, यानी पी और क्यू दोनों का जोड़ बराबर किसके बराबर है, आर के बराबर है। तो बताना है पी और क्यू के हिस्से का अंतर क्या है। क्वेश्चन तो बड़ा आसान है, लेकिन यहाँ पे हमारे पास कोई फैसिलिटी अवेलेबल नहीं है, हम इसका सॉल्यूशन आपको नहीं करा सकते। अगर आप सॉल्यूशन देखना चाहते हैं तो इसका जो प्रैक्टिस सेट है इसका वीडियो सॉल्यूशन चैनल पे अवेलेबल है, आप वहाँ जाके ये देख सकते हैं। तो 73 का जो आंसर आपको मिलेगा वो आंसर आपका बन जाएगा जानकारी अधूरी है, ऐसा हो नहीं सकता है। क्वेश्चन नंबर 74 की बात करते हैं। एक कपड़ा व्यापारी अपने आधे कपड़े को 40% लाभ पे बेचता है, शेष आधे को 40% हानि पे बेच देता है और शेष को क्रय मूल्य पे बेच देता है। बताओ पूरे लेन देन में लाभ हुआ कि हानि हुई? देखो अच्छा क्वेश्चन है ये भी। तो बताना है लाभ हुई या हानि हुई, तो यहाँ पर उसको 10% का लाभ फिर भी हो जाएगा। <clears throat> क्वेश्चन नंबर 75 है, चार संख्याओं का औसत 60 है, पहली संख्या अंतिम तीन संख्या का योग एक चौथाई है। बताओ जी पहली संख्या क्या है? तो यहाँ पे ऑप्शन भी दे रखे हैं। ऑप्शन क्या है आपका? 15, 45, 60, 48। तो बताओ कौन सा ऑप्शन आपका सही है? तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी 48 आपका सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 76 है, एक साइकिल चालक एक निश्चित दूरी को कितने की चाल से, एक निश्चित चाल से तय करता है। यदि एक धावक आधी दूरी को दोगुने समय में तय करे तो बताओ धावक के चाल का साइकिल चालक के चाल से अनुपात क्या है? तो क्या अनुपात होगा? तो अनुपात होगा आपका one ratio four. Question number seventy seven है, दो पुरुष तीन आदमी एक काम को 10 दिन में कर लेते हैं। पूछा है कि तीन पुरुष और दो महिला उस काम को 8 दिन में कर देते हैं। अब बताना है जी आपको कि दो पुरुष और एक महिला उसी काम को कितने दिन में करेंगे। अब देखो क्या ऑप्शन है इसमें, ऑप्शन भी दिखा देते हैं। तो आपको जो ऑप्शन दे रखे हैं यहाँ पे देख लेते हैं एक बार, ऑप्शन कौन से हैं। तो ऑप्शन यहाँ पे दे रखा है आपको, हाँ बारह, साढ़े बारह, तेरह या तेरह से ही एक बटे दो। तो कौन सा ऑप्शन आपका करेक्ट होगा यहाँ पे? तो ऑप्शन कौन सा करेक्ट होगा आपका यहाँ पे? ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, साढ़े बारह दिन उनको लग जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 78 की तरफ चलते हैं। दो सेंटीमीटर, तीन सेंटीमीटर, पाँच सेंटीमीटर, छः सेंटीमीटर के रेखाखंड से किसी तीन रेखाखंड को लेकर ज़्यादा से ज़्यादा कितने त्रिभुज बना सकते हैं? तीन, दो, एक या फिर चार। दो, तीन, पाँच, छः सेंटीमीटर के रेखाखंड से कितने, आ, किसी तीन रेखाखंड को लेकर ज़्यादा से ज़्यादा कितने त्रिभुज बनाए जा सकते हैं? तो कितने त्रिभुज बना सकते हैं आप? ज़्यादा से ज़्यादा दो बना पाओगे। क्वेश्चन नंबर 79 आपका आता है। क्वेश्चन नंबर 79 आपका क्या है? तो क्वेश्चन नंबर 79 की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 79 है कि 4% वार्षिक दर से दो वर्षों के साधारण ब्याज तथा चक्रवृद्धि ब्याज का अनुपात आपको बताना है। चक्रवृद्धि ब्याज वार्षिक संयोजित होता है, अनुपात पूछा है, बताओ क्या अनुपात होगा। दो वर्ष का साधारण ब्याज है, दो वर्ष का ये चक्रवृद्धि ब्याज है, रेट आपको दे रखा है 4%, बताना है क्या होगा। तो यहाँ पर आपका फिफ्टी रेशो फिफ्टी वन आपका करेक्ट हो जाएगा। <clears throat> इसके बाद क्वेश्चन आपका आता है कि भाई नौ संख्याओं का जो माध्य है वो कितना है? सोलह। एक और संख्या को शामिल करने पर माध्य बन जाता है सत्रह। तो बताओ दसवीं संख्या क्या है? नौ होगी, सोलह होगी, छब्बीस होगी या फिर तीस होगी। नौ संख्याओं का मीन कितना है? सोलह है। एक और संख्या शामिल कर दें तो माध्य कितना हो जाता है? सत्रह। तो बताओ जी दसवीं संख्या कौन सी होगी? तो दसवीं संख्या आपकी छब्बीस हो जाएगी। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 81 है कि एक लोकोक्ति दे रखी है, अर्थ स्पष्ट करना है। आंधा बाटे रेवड़ी फिर फिर अपने को दे, इसका मीनिंग क्या है? आंधा बाटे रेवड़ी किसी कार्य को करने का प्रयास बार बार करना, पक्षपातपूर्ण व्यवहार करना या फिर समतापूर्ण व्यवहार करना। आंधा बटे रेवड़ी फिर फिर अपने को दे, ये एक मुहावरा है और आपको बताना है इसका मतलब क्या है। तो इसका जो मतलब है वो ये है कि ये पक्षपातपूर्ण व्यवहार कर रहा है, हर बार जब बांटता है तो अपने को ही देता है। क्वेश्चन नंबर 82 है, बंगले झांकने का अर्थ क्या है बताओ। होशियार होना, निरुत्तर होना, गमगीन होना, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो बगले झांकना, बगले मतलब साइड का मतलब यहाँ पे पूछा है, तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है निरुत्तर होना, कि आपके पास कोई उत्तर नहीं है। क्वेश्चन नंबर 83 है, पर उपदेश कुशल बहु तेरे का मतलब बताओ। दूसरे से उपदेश सुनना, स्वतः ही ज्ञान अर्जन करना, दूसरों को उपदेश देना सरल है या दूसरों से ज्ञान अर्जन करना। तो पर उपदेश कुशल बहु तेरे का मतलब क्या है? तो यहाँ पे इसका मतलब हो जाएगा दूसरों को उपदेश देना बड़ा ही आसान है, खुद करना बड़ा मुश्किल काम है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 84 है, शुद्ध वाक्य का चयन करना है। वहाँ लोग इकट्ठे थे, वहाँ पर लोगों को इकट्ठा होना था, वहाँ लोग इकट्ठा थे, वहाँ लोग इकट्ठा थे। तो आपको बताना है कि कौन सा वाक्य इनमें से बिल्कुल करेक्ट है हिंदी के हिसाब से। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट है कि वहाँ लोग इकट्ठा थे। क्वेश्चन नंबर 85 की तरफ चलते हैं। अलंकार पूछा है, कौन सा अलंकार है? ध्वनिमयी करके गिरी कंदरा पूछा है, कलित कानन केली निकुंज को, कौन सा अलंकार यहाँ पे है? छेकानुप्रास अलंकार, वित्रयानुप्रास अलंकार या लाटानुप्रास अलंकार या फिर यमक अलंकार। तो कौन सा अलंकार इसमें है? तो इसमें अलंकार है आपका व्यातानुप्रास अलंकार। क्वेश्चन नंबर 88 है, जो रहीम गति दीप कुलपूत कपूत गति होए, बारे उजियारो करहे बंदे अंधेरो होए। पूछा है कि भाई बताओ कौन सा अनुप्रास है? शैलेश है, यमक है, रूपक है या फिर उत्प्रेक्षा अलंकार यहाँ पे है। तो कौन सा है यहाँ पे? यहाँ पे आपका शैलेश अलंकार हो जाएगा। इसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। क्वेश्चन नंबर 87 है, पूछा है कि भाई कौन सा छंद है, सही विकल्प आपको चुनना है पद्यांश में। ले संग भक्ति मलाह करी आरूप सो ले लाऊं, पूछा है क्या है? सवैया है, सोरठा है, हरिगीतिका है या फिर बरवे है। तो कौन सा छंद यहाँ पे है? तो कौन सा छंद यहाँ पे है? हरिगीत का छंद यहाँ पे है। क्वेश्चन नंबर 88 है, कुछ और नहीं युग लोचनों में प्रतिवलंबित अनुराग अमंद, पूछा है कि यहाँ पे कौन सा पद्य है? सवैया, हरिगीतिका, रोला या फिर मालिनी। तो कौन सा यहाँ पे <clears throat> पद्यांश में आपका छंद है? तो कौन सा छंद है यहाँ पे? सवैया छंद आपका है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 89 है, निम्नलिखित में से सही विकल्प का आपको चयन करना है। राम ने कहा वह कल आएगा, रचना की दृष्टि बताओ यह वाक्य किस प्रकार का है? सरल वाक्य है, संयुक्त वाक्य है, मिश्रित वाक्य है या फिर इनमें से कोई नहीं। तो राम ने कहा कि वह कल आएगा, रचना की दृष्टि से यह वाक्य किस प्रकार का है? तो किस प्रकार का वाक्य है? यह आपका एक मिश्रित वाक्य है।
क्वेश्चन नंबर 90 है, आपको बताना है समास। अन्न जल में कौन सा समास है? द्वंद्व समास है, तत्पुरुष समास है, बहुव्रीहि समास है या फिर कर्मधारय समास है। तो कौन सा समास है अन्न जल में? अन्न जल में आपका द्वंद्व समास है, क्योंकि ये दोनों एक दूसरे के प्रतिरोधी हैं। क्वेश्चन नंबर 91 टू 92 एरर बताना है। तो क्वेश्चन नंबर 91 है, these vegetables which are grown here are cheap in cost and rich of vitamins या फिर नो एरर। तो यहाँ पे किस सेंटेंस में आपका एरर है? तो यहाँ पे सेंटेंस में एरर है आपका ऑप्शन नंबर सी। पूछा है ना in cost and rich of vitamins, तो यहाँ पे आपका एरर है। क्वेश्चन नंबर 92 है, I have criticise the remarkable book because I didn't benefit from the reading and no error. पूछा है कि यहाँ पे सेंटेंस में कहाँ पे एरर है, तो इसमें जो I have criticise है ये ही आपका एक एरर है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 93 की तरफ। आपको पूछा है भाई फिल इन द ब्लैंक आपको भरना है और करेक्ट आपको भरना है। The agenda for the meeting has dash dash the notice. पूछा है कि यहाँ पे आपको भरना है फिलिंग द ब्लैंक्स में क्या आएगा। Agenda for the meeting has, has आया तो आप क्या भरोगे यहाँ पे? ये वर्ब से आपका क्वेश्चन है एक तरीके से, तो यहाँ पे क्या आपका आएगा? तो यहाँ पे आपका आएगा इफेक्टेड। अनिल अटेंड करिए। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 94 टू 95 है, फोर अल्टरनेट आपको दे रखे हैं और आपको बताना है कि कौन सा ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा। तो 95 में देखते हैं, ये आपको दे रखे हैं ऑप्शन 95 में दे रखा है weal and woe. Weal and woe का मतलब क्या है? Ups and down, joy and sorrow, whole and heartedly या फिर अंडर सस्पिशियस। तो यहाँ पे क्या है आपका? तो जॉय एंड सॉरो यहाँ पे व्हील एंड वो का ये आपका सेम मीनिंग आपको मिल जाएगा। इसके बाद देखो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 96 आपका है, आपको इम्प्रूव करना है, अल्टरनेट सेंटेंस आपको ढूंढना है। I can't say to you right now, we will discuss it tomorrow. इसका मतलब क्या है? I can not say you right now, we will discuss it tomorrow. इसका मीनिंग क्या है? इसका मतलब होता है एक्सप्लेन करना। इसके बाद आपका क्वेश्चन आता है 97, आपको यहाँ पे देखो बेस्ट अल्टरनेट चूज करना है, वर्ड आपको दिए गए हैं। मॉर्बिड, मॉर्बिड का अल्टरनेट क्या है? डिसीज्ड, डाइंग, इरिटेटेड या फिर एंग्री। तो कौन सा यहाँ पे करेक्ट है? ये आपका जो डिसीज्ड है ये आपका मॉर्बिड का मतलब यहाँ पे सेम होगा, <clears throat> इसका अल्टरनेट है, यूज कर सकते हैं। 98 में आपको अपोजिट मीनिंग चुनना है, विपरीत। तो हर्ट ये लिखा है आपका हर्डिटेरी, हर्टेरी का मतलब क्या है? हेरिडिटेरी, हेरिडिटेरी का मतलब क्या है? कैरिड, एक्वायर्ड, पसेस्ड या फिर रिगेन्ड। तो कौन सा यहाँ पे आपको सही मिलेगा? तो यहाँ पे आपका सही है ऑप्शन नंबर बी एक्वायर्ड, बिल्कुल करेक्ट मिलेगा। क्वेश्चन नंबर 99 में दे रखा है, फॉरवर्ड आपको दे रखे हैं, इनमें से करेक्टली स्पेल्ड आपको चूज करना है, मीनिंग मतलब शुद्ध वर्तनी है इंग्लिश में।
एसमाइलेशन, एसिमिलेशन, एसिमिलेशन या फिर एसिमिलेशन, एसम्यूलेशन, एसिमिलेशन भी इसको कह सकते हैं। तो 99 का कौन सा आपका करेक्ट है यहाँ पे शुद्ध वर्तनी में? तो एसमाइलेशन जो पहला वर्ड है ये आपका बिल्कुल करेक्ट है। इसके बाद यहाँ पे देखो वन वर्ड में आपको आंसर देना है। कोर्स ऑफ चैरियोट रेस, इसका मतलब क्या है? सैनाटोरियम, हैंगर, हिपोड्रोम या फिर एरिना। तो यहाँ पर आपका जो हिपोड्रोम है ये बिल्कुल आपका ठीक है। तो एक प्रैक्टिस सेट था, उम्मीद है आपको अच्छा लगेगा। अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। फिर मिलते हैं एक और नई प्रैक्टिस सेट के साथ। और यहाँ पे बताना चाहते हैं आपको कि अगर आप इनके वीडियो सॉल्यूशन देखना चाहते हैं तो आप वीडियो के लिंक पे जाके आराम से चैनल पे विजिट करके इनके प्रैक्टिस सेट के सॉल्यूशन मैथ रीजनिंग का देख सकते हैं। जय हिंद, जय भारत।